Dosto aj ke is video का टॉपिक है HT line और LT line में क्या अंतर होता है, ये कितने प्रकार की होती है, वोल्टेज के आधार पर इनमें कहाँ से कहाँ तक HT line होती है और कहाँ से कहाँ तक LT line होती है, इनमें किस प्रकार के इंसुलेटर लगाए जाते हैं। आपको कहीं पर भी इंटरव्यू देने में काफ़ी आसानी होगी। तो पूरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही अच्छा और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अक्सर इंटरव्यू वगैरह में पूछ लिया जाता है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि कौन सी लाइन कहाँ तक आती है जो कि HT line होती है और कौन सी लाइन कहाँ तक आती है जो हमारी LT line होती है। तो देखिए, जो हमारी टरबाइन होती है जहाँ पे बिजली का उत्पादन होता है, वो हमारी जो विद्युत जो हमारी जनरेट करती है वो हमारी HT line होती है। इसको हम और हाई वोल्टेज में स्टेप अप कर देते हैं ट्रांसफार्मर से, तो वह EHT बन जाती है। ठीक है, एक्स्ट्रा high tension line बन जाती है। अब यह जो वोल्टेज होती है यह बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज होती है, 132 केवी होती है, तो अलग-अलग जो हमारी वोल्टेज होती है वो होती है। तो यहाँ से देखिए, ये हमारी मान लीजिए ये टावर है हमारा, इस टावर पर जो कि हमारा यहाँ पे टरबाइन है, ठीक है, ये हमारी टरबाइन है। यहाँ से जो बिजली जनरेट होगी वो हमारी EHT होती है, क्योंकि हम वोल्टेज को सबसे ज़्यादा, जितना ही ज़्यादा वोल्टेज को हम स्टेप अप कर देंगे, जितना ही ज़्यादा हम वोल्टेज को बढ़ा देंगे, उतना ही हमें जो तार की जो मोटाई है वह कम रखनी पड़ेगी। तो हम यहाँ पर वोल्टेज को बहुत ही ज़्यादा 132 के बी 440 तक हम इसको लेके चले जाते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज तक लेके चले जाते हैं, जिससे हमारा जो कंडक्टर होता है उसकी थिकनेस जो है वो कम होती चली जाती है। तो यहाँ से हम EHT लेके चलते हैं। उसके बाद हम एक यहाँ पर सब स्टेशन बनाते हैं। उस सब स्टेशन में हम इस वोल्टेज को 132 केवी के वोल्टेज को हम इनपुट में देते हैं ट्रांसफार्मर में, और आउटपुट में हम 33 केवी को निकाल लेते हैं, और यह 33 केवी हमारा HT line के अंतर्गत आता है, और EHT हमारा 132 केवी जो है हमारा EHT line के अंतर्गत आता है। ठीक, तो हमारा 33 केवी हमने निकाल लिया। अब फिर हम एक टावर के माध्यम से फिर हम इस वोल्टेज को भी आगे भेजेंगे, और जो कि हमारे डिस्ट्रीब्यूशन जो हमारा सब स्टेशन होता है उस जगह पर हम इस वोल्टेज को लेके जाते हैं, और यहाँ पर हम एक ट्रांसफार्मर को लगाते हैं जो कि 33 केवी इनपुट में होता है, और यहाँ पे आउटपुट जो होता है हमारा वह 440 वोल्ट होता है। अब लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि एक केबल हमारी और निकलती है जो कि न्यूट्रल की होती है। इनपुट क्या होता है इसका, क्योंकि डेल्टा में होता है, और जो हमारा आउटपुट होता है वह स्टार में होता है, इसीलिए यहाँ पर केवल और केवल आर, वाई और बी ये तीन लाइनें यहाँ पर आती हैं।
और यहाँ पर आर वाई बी और ये हमारा न्यूट्रल, ये चार केबलें यहाँ पे निकलती हैं। तो मतलब ये हुआ कि जो जनरेटिंग स्टेशन है वहाँ से हमें तीन केबल मिलती है। यहाँ 33 केवी में भी हमें तीन केबल इनपुट में, तीन केबल आउटपुट में हमें मिलती है। और जो जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होता है वहाँ पर हम तीन केबलें तो इनपुट में देते हैं, लेकिन हमें चूंकि न्यूट्रल की हमें ज़रूरत होती है इसलिए हम स्टार कनेक्शन के माध्यम से हम चार केबलों को बाहर निकालते हैं। अब आइए इसके बाद हम जानते हैं जो हमारी वोल्टेज होती है वो कितने प्रकार की होती है, कैसे कैसे। देखिए तो सबसे पहले हमारी जो वोल्टेज होती है वह LT line होती है, उसके बाद हमारा HT line होता है, उसके बाद जो हमारा आता है EHT line हमारी होती है, जिसमें से जो हमारा LT line होता है वह 1000 वोल्ट के नीचे के नीचे की जो वोल्टेज होती है उसको हम LT line बोलते हैं। और 1000 वोल्ट से लेकर के 33 केवी के वोल्टेज तक की वोल्टेज को हम HT line बोलते हैं। और 33 केवी के वोल्टेज से लेकर के ऊपर तक जो भी वोल्टेज हमारी होती है वह EHT line के अंतर्गत आती है। लेकिन अब यह बात भी है कि जो हमारी LT line होती है इसमें भी दो कैटेगरी होती है, जिसमें से हमारा सिंगल फेस होता है और थ्री फेस भी होता है। जिसमें से सिंगल फेस हमारा जो होता है वह 220 वोल्ट भी होता है और जो थ्री फेस होता है हमारा वह 440 वोल्ट भी होता है। तो इतने प्रकार की हमारी लाइनें होती हैं वोल्टेज के आधार पे। इन लाइनों में इंसुलेटर कौन-कौन सा उपयोग किया जाता है, सबसे पहले हम जान लेते हैं हमारी LT line में जो इंसुलेटर यूज होता है, इसमें जो होता है वह स्मॉल पिन टाइप, वह होता है सेकल टाइप इंसुलेटर इसमें यूज होता है। और जो हमारा HT line होती है इसमें long pin type insulator use होता है और disc type, disc type insulator हमारा यूज होता है। और यह चीज़ जान लीजिए कि जो हमारा LT line होती है उसमें सबसे ज़्यादा फॉल्ट आते हैं। अब फॉल्ट सबसे ज़्यादा क्यों होते हैं LT line में? क्योंकि जो यह लाइन होती है सीधे सीधे लोड से जुड़ी हुई होती है, क्योंकि यही जो LT line होती है सीधे हमारे घरों में बिजली आती है, चाहे वो थ्री फेस के रूप में आए चाहे सिंगल फेस के रूप में आए, तो यह सीधे सीधे हमारे लोड से जुड़ी होती है और लोड की वजह से करंट बहुत ही ज़्यादा फ्लो होता है इसमें, और बहुत ज़्यादा करंट फ्लो होने की वजह से हीट भी पैदा होती है और यह हीट की वजह से ही सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है। यहाँ हाई वोल्टेज की लाइनों में क्या होता है, क्योंकि वोल्टेज बहुत ज़्यादा होता है इसलिए जो करंट होती है वह कम होती है, इसकी वजह से यहाँ पे हीट उत्पन्न नहीं होती है, बहुत ही कम हीट उत्पन्न होती है क्योंकि लोड सीधे नहीं जुड़ा हुआ होता है, इसलिए इनमें फॉल्ट कम आता है। तो आज की इस वीडियो में हमने जाना कि Difference between H T and L T line, दोनों लाइनों में क्या अंतर होता है और इनमें कहाँ तक HT line होती है और कहाँ तक LT line होती है, इसके विषय में जाना, वोल्टेज के आधार पर हमने लाइन को जाना और यह भी जाना कि किसमें कौन कौन से इंसुलेटर यूज होते हैं और किस लाइन में सबसे ज़्यादा हमारा फॉल्ट आता है और क्यों आता है। तो अगर ये सारी चीज़ें यदि आप इंटरव्यू में बताते हैं तो उससे आपका इंप्रेशन अच्छा बनेगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और इस वीडियो संबंधित आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है, कोई समस्या है, कोई टॉपिक है जो मैंने नहीं बताया है तो उसको भी कमेंट करके जरूर पूछिएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों।